तो गाइज़ मेरा एक साइड प्रोजेक्ट था जिस पे मैं काम कर रहा था, लेकिन उस साइड प्रोजेक्ट में मैं वर्जन थ्री यूज़ कर रहा था React Query का। तो अभी फ़िलहाल मैंने डॉक्स को पढ़ा तो मैंने देखा कि वर्जन फोर और फाइव दोनों यहाँ पे आ चुके हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना वर्जन थ्री को वर्जन फाइव में कैसे माइग्रेट करते हैं उसका वीडियो बना दिया जाए, ताकि आप भी अगर माइग्रेट कर रहे हो तो आपके लिए भी हेल्प हो सके, ठीक है। तो वर्जन फाइव में क्या-क्या ब्रेकिंग चेंजेस आए हैं उसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो, जो पहले आप लोग यूज़ करते थे यूज़ क्वेरी, उसमें आप लोग डायरेक्टली एज अ पैरामीटर यहाँ पे चीज़ें पास करते थे, कीज़ पास करते थे, कॉल बैक फंक्शन पास करते थे। तो अब आपको क्या करना है, एज ए ऑब्जेक्ट पास करना है। जैसे पहले ऑप्शंस के लिए आप ऑब्जेक्ट बनाते थे ना, अब मेन ऑब्जेक्ट के अंदर ही क्वेरी की और क्वेरी फंक्शन आपका जाएगा, ठीक है, इस टाइप से होगा। तो जो जो भी चेंजेस है इस पेज का मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे और भी क्या-क्या चेंजेस है, जैसे कि इन फंक्शंस में कैसे यूज़ करना है वो सारे दिए गए हैं, ठीक है। तो इसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो ये फंक्शन था गेट क्वेरी स्टेट, उसके अंदर फिल्टर्स अब नहीं डालना, डायरेक्ट आपको क्वेरी की ही डालना है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो एक डायरेक्ट सा कमांड है, इस कमांड का यूज़ करके आप लोग डायरेक्टली माइग्रेशन कर सकते हो। तो मैंने इसका यूज़ किया तो मेरा तो सही से काम नहीं किया, मुझे एरर थ्रो करने लगा, पता नहीं क्या इशू था इसमें। तो मैंने इसको चलाया था, नहीं काम किया मेरा, तो इसे मैं मैनुअली करूँगा आपको दिखाने के लिए, ठीक है। तो नीचे आप जाओ तो यहाँ पे जो रिमूव है उसे कम्प्लीटली यहाँ पे रिमूव ही कर दिया गया है। तो अब आपको यहाँ पे रिमूव की जगह रिमूव क्वेरीज लिख के जो भी क्वेरी की है उसे पास करना है, ठीक है। और इस डेटा इक्वल को भी हटा दिया गया है। तो इसके नीचे और आते हैं तो यहाँ पे कस्टम लॉगर्स को भी हटाया गया है, ठीक है। और नीचे आते हैं जो कि काम का है, जैसे केस टाइम आपका पहले आप जीसी टाइम आपको यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यूज़ बाउंड्री जो ऑप्शन है उसको रिनेम करके थ्रोज एरर्स कर दिया गया है, ठीक है। और पहले आपको अननोन एरर मिलता था, अब उसके जगह आपको टाइपस्क्रिप्ट में एरर ऑब्जेक्ट मतलब एरर का टाइपिंग मिलेगा, ठीक है। इसके बाद नीचे क्या चेंजेस आए हैं तो यहाँ पे जो की प्रीवियस डेटा में आपको जो ट्रू पास करना पड़ता था उसके जगह आपको प्लेस होल्डर डेटा में और यहाँ पे जो अभी आपको प्रीवियस डेटा वो यहाँ पे पास करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ब्रेकिंग चेंजेस हैं और यहाँ पे उसका एग्जाम्पल है कैसे देखना है, ठीक है। इसके बाद फोकस का कुछ यहाँ पे इशू फिक्स किया गया है, तो आप उसे पढ़ लेना। तो basically Windows focus refetching no longer listen to the focus, हाँ यहाँ पे कुछ चेंजेस हुए हैं, इसको पढ़ लेना आप। और यहाँ पे जो कस्टम कॉन्टेक्स्ट है उसके ज़रा जगह पे आपको क्वेरी क्लाइंट ऐसे कुछ पास करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है। और रिफेच को पेज को रिमूव कर दिया गया है in favour of max pages, इसके जगह पे लाया गया, ठीक है। तो अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आप यहाँ पे इन्फिनाइट क्वेरी का यूज़ करते हो, यानी पेज स्क्रॉल करते रहते हो और नया पेजेस ऑटोमेटिक लोड होते हैं, तो वहाँ पे आपको ये चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। तो पहले आप लोग पेज पैराम्स में आपको डिफ़ॉल्ट पेज की वैल्यूज देते थे, अब उसके जगह कुछ ऐसा करना होगा, ठीक है।
तो डिफ़ॉल्ट पेज पैराम्स करके ही की है, उसमें आप पास कर देना, उसमें हो जाएगा, ठीक है। नीचे आ चलते हैं। तो यहाँ पे हाइड्रेशन के लिए अब आपको हाइड्रेशन बाउंड्री लिखना होगा। पहले आप हाइड्रेट लिखते थे, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। और ये थोड़ा मेजर चेंज है, जहाँ पर भी आप इज़ लोडिंग यूज़ करते थे, जैसे कि यूज़ क्वेरी में इज़ लोडिंग करके एक आपको बुलियन मिलता ना, उसके जगह आपको इज़ पेंडिंग यूज़ करना, और स्टेटस में लोडिंग के जगह अब स्टेटस में पेंडिंग आएगा। तो म्यूटेशन के अंदर ऐसा कुछ चेंजेस नहीं, अगर मैं आप म्यूटेशन के अंदर से जो इज़ लोडिंग निकल रहा है उसके अंदर आपका इज़ लोडिंग ही रहेगा, ठीक है। तो नीचे चलते हैं। तो यहाँ पे यूज़ म्यूटेशन के अंदर एक वेरिएबल्स का वैल्यू लाया गया। ये क्या करता है, इसमें क्या वैल्यूज़ हैं वो हम लोग कभी किसी और दिन देखेंगे। अब क्रिएट स्टोर के अंदर आप क्या कर पाओगे, मैप जो डेटा टाइप इनबिल्ट यूज़ होता है उसके जगह अपना डेटा स्ट्रक्चर भी लगा सकते हो, ठीक है। तो ये काफ़ी मेजर चेंजेस है जो कि वर्जन फाइव में आए हैं, और अगर आप वर्जन थ्री से फोर में आए तो उसमें भी काफ़ी सारे चेंजेस आए हैं, तो वो लोग आप वर्जन फोर वाला चेंज लॉग देख लेना। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे आ, जो जो चेंजेस है उसको मैं यहाँ पे अप्लाई करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे सबसे पहले तो जो भी नया वर्जन है उसको इंस्टॉल करना होगा ना, तो मैं करता हूँ एन पी एम आई और ये, ठीक है। इसको इंस्टॉल होते हैं, थोड़ा वेट करते हैं। उसके बाद मुझे रीनेम करना है, तो मैं ऐप डॉट जी एस में आऊँगा और यहाँ पे देखो पुराना जो वर्जन थ्री वाला React Query ये है, तो इसको मैं एक बार में सेलेक्ट करूँगा। तो मैं प्रेस करूँगा शिफ्ट कमांड एच, ठीक है। तो अगर आप लोग विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो आप कंट्रोल यूज़ करना, शिफ्ट कंट्रोल एच, ठीक है। तो ये आ जाएगा। तो इसको मुझे रिप्लेस करना है किससे, इससे। तो पहला जो आपका जो भी है ये वाला यहाँ पे दिखेगा, और उसके बाद जो रिप्लेस करना है जिस भी कीवर्ड से यहाँ पे डालना है। तो नया वाला जो React Query का है ये है, तो मैं इस पर सिंपल रीनेम करूँगा। और ये जो चीज़ देख रहे हैं इसमें हम मुझे रीनेम नहीं चाहिए, इसको मैं हटा दूँगा। और देख लेते हैं कहाँ कहाँ रीनेम हो रहा। हाँ, सब जगह सही है, सिंपल रिप्लेस। तो जहाँ जहाँ भी था वो देखिए रिप्लेस हो गया, ठीक है। इसके बाद कोई सा भी एक यूज़ क्वेरी हुक ले लेते हैं, तो मैं ये ले लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो ये पुराना सिंटेक्स है, तो न्यू सिंटेक्स में क्या होगा, यहाँ पे सिंपल आप जाओ और यहाँ क्वेरी की पास करना है, क्वेरी की, और इसके अंदर जो हमारे यूज़र्स थे और क्वेरी फंक्शन को कुछ ऐसा पास करना, और जो भी आप ऑप्शंस यूज़ करते थे इसी के अंदर आपको मिल जाएगा, जैसे कि ऑन सक्सेस, ऑन सेटल, सब इसके अंदर आप यूज़ करना, ठीक है। तो ये था यूज़ क्वेरी का। और ये जो इज़ लोडिंग है इसके जगह अब आपको यूज़ करना है क्या, इज़ पेंडिंग, ठीक है। अब एक यूज़ म्यूटेशन का देख लेते हैं, यूज़, तो मैं सर्च मारूंगा यूज़ म्यूटेशन, ठीक है। तो कमांड शिफ्ट यूज़ म्यूटेशन, ठीक है। तो यहाँ पे एक यूज़ म्यूटेशन का है एग्जाम्पल, तो इसको मैं चेंज कर लेता हूँ। तो इसको सबसे आसान तरीका है, इसको नीचे में ला लो और Github कोपायलट का पावर देखो और देखो कितना फास्ट होगा, ठीक है। तो मैं सिंपली इसको हटा देता हूँ और अब देखना Github कोपायलट ही सब कुछ कर देगा। <laughs> कंट्रोल इंटर दबाते हैं तो यहाँ पे देखिए आ गया। और सिंपल मुझे ये सॉल्यूशन सही लग रहा है तो देखते हैं मैच कर रहा है, की आ गया, फंक्शन आ गया, ऑन सेलेक्टेड भी सही है, हाँ सब कुछ सही है, तुम ये हटा सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा कितना इजी है माइग्रेशन करना वर्जन थ्री से वर्जन फाइव में। और ये जो मैंने स्विच किया था वर्जन थ्री से वर्जन फाइव में किया था, लेकिन वर्जन फोर में भी कुछ कुछ चेंजेस आए थे। तो बेसिकली जो क्वेरी की का जो म्यूटेशन जैसे ये था ना, उसे एज ए आपको एरे में लेना पड़ता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर भी मैंने यूज़ क्वेरी यूज़ किया था, एक बार मैं सर्च कर लेता हूँ यूज़ क्वेरी, तो यहाँ पे मुझे एज ए एरे लेना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे इसे एरे लेना है और जितने भी मेरे राउट्स है अलग-अलग जहाँ पर भी मैंने यूज़ किया सबको मुझे चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो होप से आपको माइग्रेशन वाला जो वीडियो है पसंद आया होगा। और इसी तरीके से फ्यूचर में अगर आपको छोटे-छोटे, नेट पिक चीज़ें सीखनी है तो ज़रूर से आप कमेंट सेक्शन में बताना, मैं जो भी करता हूँ आपके साथ ज़रूर से शेयर करूँगा, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।